प्रश्नोपनिषद, तीसरा प्रश्न, पृष्ठ संख्या 126। प्रश्न पूछते हैं, अथः ऐनम कौशल्यश्च आश्वलायनः पप्रच्छ। तीसरे प्रश्न के लिए आश्वलायन आगे आते हैं, जो कि कौशल देश के हैं। अब अश्वल के पुत्र, जिनका नाम कौशल्य है क्योंकि वो कौशल देश से संबंध रखते हैं, उन्होंने आकर के पूछा, भगवन कुतः एषः प्राणो जायते। अब मेरी बारी है, सबने अपने अपने तरह से प्रश्न पूछ लिए, मेरे मन में भी एक प्रश्न जन्म ले रहा है, मैं भी पूछूँगा। आचार्य पिप्पलाद उनको अनुमति देते हैं, पूछिए। तो प्रश्न पूछा जाता है, भगवन कुतः एषः प्राणः जायते। अब प्रश्न ये नहीं है कि कहां से प्रजाएँ उत्पन्न हो रही हैं, अब प्रश्न उनका यह भी नहीं है कि इनमें सबसे वरिष्ठ कौन है। सबसे वरिष्ठ कौन है, उत्तर दूसरे प्रश्न में मिल गया, सबसे वरिष्ठ है प्राण। कौशल्य का प्रश्न बस इसी प्राण पर है कि प्राण भी कहां से उत्पन्न हुआ। कुतः एषः प्राणो जायते, कथम कथम आयाति अस्मिन् शरीरे, आत्मानं वा प्रविभज्य कथम प्रतिष्ठते। प्रश्न यह है कि कथम आयाति, ये आता कैसे है, अस्मिन् शरीरे, इस शरीर में, आत्मानं वा प्रविभज्य, और अपने आप को बांट करके कैसे वो शरीर में टिका रहता है। क्योंकि कौशल्य को यह तो पता है कि प्राण दस प्रकार का होता है, प्राण, अपान, व्यान, उदान, समान, मुख्य पाँच प्राण और मुख्य पाँच बाद में उपप्राण। अब ये पाँच प्राण, प्राण, अपान, व्यान, उदान, समान, नाग, कूर्म, कृकल, देवदत्त, धनंजय, पाँच उपप्राण मिलकर के कुल मिलाकर दस का एक समूह बनाते हैं। ये बात कौशल्य को अच्छे से पता है। कौशल्य को यह भी पता चल गया कि प्राण हमारे लिए आवश्यक है, लेकिन कौशल्य ये जानना चाहता है कि ये प्राण कैसे जन्म लेते हैं, इनकी उत्पत्ति भला कहाँ से होती है। तो वो पूछता ही है, कुतः एषः प्राणः जायते और कथम आयाति अस्मिन् शरीरे, इस शरीर में वो प्राण कैसे आता है, उसकी क्या प्रक्रिया है। और तीसरा प्रश्न इससे जुड़ा हुआ कि वो प्राण अपने आप को बांट करके पूरे शरीर में फैल कैसे जाता है, केन उत्क्रमते, और किसके द्वारा वह प्राण उत्क्रमते, अर्थात ऊपर जाता है, निकल जाता है शरीर से, कौन निकालता है उसको। फिर एक और अगला सवाल, कथम बाह्यम अभिधत्ते कथम अध्यात्मम इति, कैसे वो बाह्यम अभिधत्ते, बाहर रहने वाले, बाहर होने वाले जितने भी भूत हैं, प्राणी हैं, उन्हें धारण कर लेता है। और कैसे अध्यात्मम, कैसे आत्मा को धारण करता है, यानी कैसे तो वो आत्मा को संभालता है और कैसे वो शरीर को संभालता है। शरीर बाह्य है, आत्मा आंतरिक है, इन दोनों को संभालने का काम प्राण करता है। तो प्रश्न जो है कौशल्य के वो बहुत गहरे हैं, अन्यों की अपेक्षा थोड़े सूक्ष्म प्रश्न हैं। और क्योंकि ये प्रश्न सूक्ष्म है तो एक बार दोहरा लेते हैं कौन कौन से प्रश्न हैं और कितने हैं। कहां से प्राण जन्म लेता है, शरीर में कैसे आता है, अपने आप को बांट करके पूरे शरीर में कैसे स्थिर रहता है, किसके द्वारा ये प्राण शरीर से बाहर निकलता है, और कैसे ये आत्मा और शरीर, यानी आत्मा जो आंतरिक है, शरीर जो बाह्य है, दोनों को संभाल लेता है। ये पांच प्रश्न कुल मिलाकर के कौशल्य करता है। और आचार्य पिप्पलाद कहते हैं तस्मै सहो वाच। आचार्य पिप्पलाद कहते हैं अति प्रश्नान पृच्छसि, तुम बहुत गहरे प्रश्न पूछ रहे हो। अति प्रश्नान पृच्छसि, ऐसे सवाल तो किसी ने नहीं पूछे, एक साथ पांच पांच सवाल पूछ लिए तुमने, और उन पांच सवालों में भी बहुत अधिक गहराई दे दी। इतने उथले उथले सवाल तो तुम्हारे नहीं है। अति प्रश्नान पृच्छसि ब्रह्मिष्ठोसी, लगता है ज्यादा ही ब्रह्म में लीन रहते हो, लगता ही लगता है ब्रह्म को जानने में कुछ अधिक उत्सुकता है तुम्हारी, बहुत अधिक उत्सुक हो, ब्रह्मिष्ठोसी, ब्रह्म को तुमने बहुत बड़ा लक्ष्य बना लिया है अपने जीवन का, ब्रह्म ही तुम्हारा सर्वस्व है, ब्रह्मिष्ठोसी इति तस्मात् ते हम ब्रवीमि, इसलिए चलो तुम्हें मैं बता देता हूं। यद्यपि तुम्हारे जो प्रश्न है वो इतने गहरे हैं कि मैं सामान्य व्यक्ति को उसका उत्तर देता नहीं हूं, पर क्योंकि तुम्हारे जीवन, क्योंकि तुम बहुत समय तक मेरे पास रहे हो, बहुत समय पास रहने के बाद ही ये प्रश्न पूछा जा रहा है। पहले आचार्य पिप्पलाद ने उत्तर थोड़ा ही दिया था, पहले तो कहा था हाँ रुको थोड़े दिन आश्रम में रुक करके फिर प्रश्न पूछो, मुझे लगेगा उत्तर आता होगा तो दे दूंगा। अब इतने दिनों तक पिप्पलाद आचार्य के पास रहने के बाद में आचार्य पिप्पलाद सबकी रग रग जान गए हैं, और वो कौशल्य की भी रग रग जानते हैं। वो जानते हैं कि कौशल्य जो प्रश्न पूछ रहा है वो बाहर बाहर से नहीं पूछ रहा है। इसलिए आचार्य कहते हैं कि तुम्हारे प्रश्न बहुत अधिक गहरे हैं। अति प्रश्नान पृच्छसि और ब्रह्मिष्ठोसि, तुम ब्रह्म में लीन भी रहने वाले हो, ब्रह्म को तुम्हारा उद्देश्य बनाया है तुमने, मैंने देखा है तुम्हारे जीवन में, इसलिए चलो तस्मात् ते हम ब्रवीमि, इसलिए मैं तुम्हें बता देता हूं। कोई और होता तो नहीं बताता, कोई सामान्य सा व्यक्ति होता तो नहीं बताता, कोई यूं ही मेरी परीक्षा लेने के लिए या प्रश्न पूछना है कुछ इसलिए पूछ लेता हूं तो नहीं बताता। तुम्हारा प्रश्न जेन्युइन है, वास्तविक है, इसलिए पूछ रहा हूं, इसलिए बता रहा हूं। और बताते हुए उत्तर देते हैं, आत्मान एष प्राणो जायते।
आत्मनः एषः प्राणः जायते। यह प्राण आत्मा से उत्पन्न होता है। जो हमारे प्रश्न होते हैं ना, कहाँ से प्राण जन्म लेता है? एक ही पंक्ति में उत्तर दे दिया, आत्मा से प्राण जन्म लेता है। क्योंकि प्राण का अर्थ ही है जीवन, और जीवन बिना आत्मा के संभव नहीं है। इसलिए आत्मा ही शरीर के लिए प्राणों को देती है। प्राण का कोई और मतलब नहीं है। हमने अभी पिछले प्रश्न के उत्तर में यह जाना था कि प्राण क्या? गति ही प्राण, ऊर्जा ही प्राण। इसलिए जो गति, जो ऊर्जा इस समस्त ब्रह्मांड में फैली हुई है, वही तो प्राण है। और उसका आदि स्रोत है आत्मा। आत्मा प्राणों का स्रोत है, प्राणों का आधार है, प्राणों का मूल है। क्योंकि आत्मा एक अकेला ऐसा तत्व है जिसके पास अपनी ऊर्जा, अपनी गति होती है। बाकी किसी तत्व के पास अपनी गति नहीं होती। परमेश्वर गति इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि वो तो सर्वत्र व्यापक है, उसके तो रहने मात्र से संसार चल रहा है। लेकिन एक शरीर को गति देने का काम, ये एक अलग इंडिविजुअल शरीर, इसका अपना एक साम्राज्य, इसकी अपनी इंद्रियाँ, इसका अपना एक दायरा, इसका अपना एक पूरा सिस्टम किसके आधार पर काम करता है? इसे एक अलग प्राण चाहिए ये सब करने के लिए। वो प्राण उसे परमेश्वर से मिल सकते हैं, पर परमेश्वर से प्राण मिलने के बाद तो वो अन्य जड़ वस्तुओं जैसा ही हो जाएगा। बाकी भी नदियाँ बह रही हैं, हवा चल रही है, अग्नि भी जल रही है, सब काम हो रहे हैं, सूर्य तप रहा है, लेकिन उसके अपने भीतर स्वयं की चेतना नहीं है। यद्यपि परमेश्वर के प्राण उसमें निहित हैं, परमेश्वर की आत्मा सर्वत्र व्यापक है, इसलिए हर वस्तु अपने अपने अस्तित्व में चल रही है, लेकिन शरीर वैसा नहीं है। शरीर की अपनी एक निजी चेतना है, स्थायी चेतना है, और वो चेतना प्राण के रूप में सामने आती है। क्यों? क्योंकि उसके पास प्राण को देने के लिए एक अलग आत्मा है। इसलिए कहते हैं आत्मनः एषः प्राणः जायते। आत्मा से ही ये प्राण जन्म लेता है, चाहे तो ब्रह्मांड के वस्तुओं में और चाहे मेरे शरीर में, जहाँ भी प्राण होंगे वहाँ आत्मा होगी। आत्मनः एषः प्राणः जायते। यथा एषा पुरुषे छाया एतस्मिन् एतत् आततम मनोकृतेन आयाति अस्मिन् शरीरे। कैसे आता है प्राण इस शरीर में? दूसरा प्रश्न था ना, वो शरीर में कैसे आता है प्राण? कह रहे हैं ठीक वैसे ही जैसे हमारे साथ हमारी छाया चलती है, यथा एषा पुरुषे छाया, जैसे पुरुष की अपनी एक छाया होती है, मैं जहाँ जहाँ जाऊँगा मेरी छाया मेरे साथ जाएगी, मैं जहाँ रुकूँगा मेरी छाया मेरे साथ रुक जाएगी, क्योंकि मेरी छाया मेरे से अलग नहीं है। मेरी छाया को बस एक प्रकाश की आवश्यकता है, एक प्रकाश मिलेगा, छाया अपने आप बनेगी और वो छाया मेरे ही होगी, मेरे साथ रहेगी, मेरा अभिन्न अंग होगी। इसलिए जब आत्मा जहाँ जाती है, मैं जहाँ जाता हूँ वहाँ छाया स्वतः चली जाती है। छाया को अलग से जाने के लिए आदेश नहीं देना होता, छाया को अलग से जाने के लिए कोई प्रयास नहीं करना होता। ठीक उसी प्रकार से प्राण आत्मा की छाया है। प्राणों को कहीं भी जाने के लिए अलग से किसी वाहन की आवश्यकता नहीं है, अलग से किसी प्रेरणा की आवश्यकता नहीं है। आत्मा जहाँ जहाँ जाएगी छाया वहाँ वहाँ पहुंचेगी। चाहे वो परमात्मा है, परमात्मा जहाँ जहाँ जिस जिस वस्तु में उपस्थित होगा उसमें प्राण स्वतः छलक पड़ेंगे। कहा गया था ना कि ये जो सूर्य है ये प्राण है। कैसे प्राण है? क्योंकि दुनिया की हर वस्तु में तो परमात्मा है, इसलिए जहाँ परमात्मा है वहाँ प्राण अपने आप दिखाई देंगे, वहाँ प्राणों का दिग्दर्शन स्वयं होगा। प्राण गति देते हैं, प्राण जीवन देते हैं। जीवन का अर्थ ही होता है लंबे समय तक इस संसार में स्थायी बने रहना। सूर्य ये अगर इस संसार में लंबे समय तक स्थायी बने रहा है, उसके पास ऊर्जा है, वो ऊर्जा दे भी रहा है, तो प्राण है उसमें, परमेश्वर से आए हैं, परमेश्वर की आत्मा उसमें है, तो प्राण अपने आप प्रस्फुटित हो गए। ऐसे ही जब मेरे शरीर में मेरी एक अलग से आत्मा आती है तो उस आत्मा के साथ उस आत्मा की छाया जिसे हम प्राण कहते हैं वो भी अपने आप प्रस्फुटित होती है, आती है और शरीर को चला देती है। यथा एषा पुरुषे छाया, जैसे पुरुष में अर्थात शरीर में छाया होती है, एतस्मिन आततम, इस शरीर में, और वो फैल जाती है। आततम यानी कि फैली हुई होती है। प्रकाश जितना दूर से आएगा छाया उतनी दूर होती चली, उतनी बड़ी ही होती चली जाएगी। मेरे शरीर की लंबाई भले ही साढ़े पांच छह फुट हो, लेकिन छाया बहुत बड़ी बन जाती है। ठीक उसी तरह से आत्मा का की छाया रूपी प्राण जब शरीर में आते हैं तो वो आततम, आततम विस्तृत हो जाते हैं, फैल जाते हैं अपने। मनोकृतेन आयाति, और कह रहे हैं कैसे फैल जाते हैं, तो कह रहे हैं मनोकृतेन, मन में एक प्रेरणा नाम की वस्तु होती है। प्रेरणा, मन की प्रेरणा से वो प्राण इस शरीर में आता है और आकर के फैल जाता है, आता है आत्मा के साथ। जैसे ही मन के संपर्क में आता है, मन का काम है पूरे शरीर में अपनी साम्राज्य को बढ़ाना। मन दिया गया ही इसलिए है कि जहाँ तुम रहोगे वहाँ के कण कण में तुम अपना नियंत्रण रखोगे, वहाँ अब कण कण में तुम पकड़ रखोगे। ये काम शरीर को चलाने के लिए मन के लिए दिया गया है, मन की ज़िम्मेदारी है ये। और इसीलिए जब मन को इंद्रियाँ मिलती हैं तो वो इंद्रियों को भी पूरे शरीर में फैलाता है। जब मन को प्राण मिलते हैं, आत्मा के साथ आए हैं ना, वो आत्मा के साथ आए हुए प्राण जब मन को मिलते हैं तो मन उन्हें पूरे शरीर में फैला देता है, विस्तृत कर देता है। एक जगह से काम नहीं चलेगा, तुम्हें पूरे शरीर को संभालना है। तो मन का स्वभाव बड़ा कमाल का है, क्योंकि मन एक मंत्री की तरह समझ लीजिए। आत्मा आई साथ में और प्राण लेकर के आकर के मन को बोली, लो जी, इसे साथ रखो, बड़े काम की चीज़ है, तुम्हें शरीर चलाना है, तुम्हारा सहयोग करेंगे ये। मन को जैसे ही मिलते हैं, मन उन्हें पूरे शरीर में फैला देता है, तुम यहाँ जाओ, तुम यहाँ जाओ, तुम यहाँ जाओ, तुम यहाँ जाओ। तो जो अगला प्रश्न था कि वो कैसे अपने आप को बांट देता है पूरे शरीर में, तो कह रहे हैं वो स्वयं नहीं बांटता है, मन ऐसा करता है उससे, उससे मन करवाता है ऐसा, मन उसे बांटता है। तो तीसरे प्रश्न का उत्तर भी मिल गया कि कौन बांटता है, मन बांटता है। यानी पहला प्रश्न, भगवान कुतः एष प्राण जायते, कहाँ से ये प्राण जन्म लेते हैं? तो कहा जन्म नहीं लेते कहीं से, बल्कि आत्मा ही प्राणों को बनाती है। कैसे आते हैं शरीर में? तो बोले जैसे किसी व्यक्ति की छाया उसके साथ चलती है, ठीक वैसे ही आत्मा के साथ प्राण शरीर में आते हैं। कौन उस उन प्राणों को बांट करके पूरे शरीर में प्रसारित कर देता है? तो बोले मन करता है ये काम। मन प्राणों को दस भागों में बांटकर पूरे शरीर में फैला देता है ताकि अलग-अलग काम हो सके। अब एक और प्रश्न, केन उत्क्रमन्ते, और फिर आंतरिक आत्मा और बाह्य शरीर को कैसे ये संभाल लेता है? केन उत्क्रमन्ते, किसके द्वारा ये प्राण शरीर से बाहर निकलते हैं? तो इसका भी उत्तर आगे देंगे। कह रहे हैं यथा सम्राट एव अधिकृतान विनियुङ्क्ते एतान ग्रामान एतान ग्रामान अधितिष्ठस्व इति एवं एष प्राणः इतरान प्राणान पृथक पृथक एव संनिधत्ते।
मन प्राणों को नियुक्त कर देता है, पूरे शरीर में बांट देता है। मन के पास जैसे ही प्राण आए उसने विभाग कर दिए। मन के पास जब इंद्रियाँ आई थी तब उसने इंद्रियों को भी ऐसे ही बांटा था। उसने इंद्रियों को पाँच भागों में बांट दिया था, आँख, नाक, कान, त्वचा, जिह्वा। जब उसके पास कर्मेंद्रियाँ आई तो उसने कर्मेंद्रियों को भी शरीर के अनुसार पाँच भागों में बांट दिया था, हाथ, पैर, वाणी, पायु और उपस्थ। जो भी मन के पास आता है मन उसे बांट देता है। लेकिन बांट करके अलग-अलग स्थानों पर भेजता कैसे है? तो कह रहे हैं वो भेजने का काम वो प्राण से ही करवाता है कि भाई प्राण तुम हो, तुम्हारे विभाग हुए हैं, तुम्ही में से एक नेता चुन लिया जाएगा, तुम्हारी बात ही अधिक मानेंगे ये, तुम इन प्राणों को अच्छे से समझते हो। तो कह रहे हैं कि वो जो उनमें मुख्य प्राण है, प्राण, अपान, व्यान, उदान, समान आदि, फिर नाग, कूर्म, कृकल, देवदत्त, धनंजय, ये दस प्राणों का प्रतिनिधित्व करता है पहला प्राण, जिसका नाम ही है प्राण। प्राण, अपान, व्यान, उदान, समान में प्राण मुख्य है, इसलिए उस प्राण को मुखिया बनाया जाता है। तो कहते हैं जैसे सम्राट एवं अधिकृतान विनियुंक्ते, जैसे एक सम्राट, एक राजा अधिकृत लोगों को नियुक्त करता है। कैसे करता है? एतान ग्रामान एतान ग्रामान अधितिष्ठस्व, इस गाँव को तुम इस गाँव को संभाल करके इसमें रहो, इन इन गाँव को तुम संभालो। तो राजा यही तो करता है, कुछ लोगों को नियुक्त करता है और नियुक्ति करते समय कहता है तुम्हें ये गाँव संभालना है, तुम्हें ये गाँव संभालना है, तुम्हें इस गाँव की व्यवस्था करनी है। एतान ग्रामान एतान ग्रामान अधितिष्ठस्व, इस गाँव में जाकर बैठ जाओ और व्यवस्था देखो। फिर कह रहे हैं इति एवं एषः प्राणः इतना इतरान प्राणान पृथक पृथक एव संनिधत्ते। इसी प्रकार से एवं एव एष, इसी प्रकार से यह प्राण प्राण इतरान प्राणान पृथक पृथक एव संनिधत्ते, बाकी प्राणियों को अलग अलग कार्य सौंप देता है। पायु उपस्थे अपानम, हमारे जो मल के द्वार हैं उनमें अपान को नियुक्त करता है। चक्षुः श्रोत्रे मुख नासिकाभ्याम प्राण स्वयं प्रतिष्ठते। चक्षु श्रोत्रे आँख, कान, मुख और नासिका, जो कि ज्ञानेंद्रियाँ हैं, चार ज्ञानेंद्रियाँ, आँख, कान, मुख यानी कि रसना और नासिका, इन चार ज्ञानेंद्रियों में प्राण स्वयं रहता है कि यहाँ का काम मैं संभालूँगा, क्योंकि जो सबसे मुख्य विभाग होते हैं वो प्रधानमंत्री स्वयं देखते हैं। सबको अलग-अलग मंत्रालय सौंप दिया गया, लेकिन जो मुख्य मंत्रालय रहेगा, मुख्य कार्य रहेगा, वो मैं स्वयं देखूँगा।
फिर मध्य तो समान है, बिल्कुल बीच में समान प्राण को नियुक्त करते हैं, एकदम बीच में। और एकदम बीच में कैसे? यानी कि जो हमारा आहार तंत्र है, जब हम भोजन करते हैं, भोजन करके फिर वो उदर में जाता है, पेट में जाता है, पेट में जाकर के फिर वो पचता है। तो ये पचने की जो प्रक्रिया है पूरी की पूरी, ये करता है समान प्राण। क्यों इसे समान प्राण कहते हैं? आगे जाकर के बताएँगे, क्योंकि ये समम नयति, क्योंकि ये समान रूप से ले जाता है सबको। अच्छा, कमाल की बात है कि इसमें स्पर्श इंद्रिय छूट गई है। आपने ध्यान दिया हो तो मुख, नासिका, आँख और कान, मुँह, नाक, आँख, कान, चार इंद्रियों में प्राण स्वयं रहा, पांचवी इंद्रिय क्यों छोड़ दी? क्योंकि पांचवी इंद्रिय त्वचा है जो कि समस्त शरीर में फैली होती है, वो कोई एक स्थान पर नहीं होती। और इसके लिए व्यान प्राण को अलग से नियुक्त किया गया। व्यान प्राण का काम है पूरे शरीर में व्यापक होकर के रहना, क्योंकि त्वचा इंद्रिय पूरे शरीर में है और बाहर नहीं अंदर भी है। क्योंकि अंदर भी जो हमारे अंग हैं उनमें भी यदि कोई आपत्ति आ जाए, उनमें भी यदि कुछ कठोरता, कोई चुभन हो तो हमें कष्ट होता है। वो कष्ट कैसे होता है, वो सेंसेशन कैसे होती है? त्वचा के कारण होती है। तो वो त्वचा केवल इसी को नहीं कहते, ये बाहरी परत जो है, बाहरी परत तो त्वचा है ही, वो तो हमें दिखाई देती है, लेकिन जहाँ जहाँ अनुभूति होती है, जहाँ जहाँ हमें कष्ट होता है, उस हर स्थान पर त्वचा इंद्रिय है। और उसके लिए क्योंकि काम बहुत बड़ा है, जैसे गृह मंत्रालय अपने आप में बड़ा काम होता है, तो उसके लिए एक अलग ही व्यक्ति चाहिए। वो ऐसा नहीं चल सकता कि ऐसे व्यक्ति जिसके पास और भी मंत्रालय हैं उसे ये मंत्रालय, ये मंत्रालय, ये मंत्रालय भी दे दिया। नहीं, गृह मंत्रालय जैसा मुख्य मंत्रालय एक ही व्यक्ति के पास रहेगा, अलग से एक व्यक्ति उसको संभालेगा। तो इसलिए ये जो चार इंद्रिय हैं इनको तो संभाल लिया प्राण ने स्वयं कि ठीक है, इनको तो हम देखेंगे, जानकारी लेना, इनको सक्रिय रखना ये मैं कर लूँगा। लेकिन उसके बाद आता है व्यान, तो व्यान को स्पर्श इंद्रिय के लिए पूरे शरीर में फैला दिया। आगे इसकी चर्चा आएगी। तो कह रहे हैं स्वयं प्रतिष्ठते और मध्य तो समान है, बिल्कुल बीच में जो पाचन क्रिया है, जो भोजन की क्रिया है, उसके लिए समान प्राण को नियुक्त किया गया। तुम्हारा काम है भोजन को भीतर खींचना, खींच करके उसे पेट में पचाना, पचा करके आगे आंतों तक भेज देना, बस वहाँ तक भेजकर छोड़ दीजिएगा। वहाँ से आगे हमने अपान प्राण नियुक्त कर रखा है जो उस कचरे को बाहर निकाल देगा।
एषः ही एतत् हुतम अन्नम समम नयति। समान प्राण को समान कहते क्यों हैं? क्योंकि एषः ही एतत् हुतम अन्नम समम नयति, क्योंकि यही वो प्राण है जो कि हुतम अन्नम, आहुति दिए गए अन्न को। शब्द बड़ा सुंदर है, जो हम खा रहे हैं उसके लिए खाए हुए शब्द का प्रयोग नहीं है। देखिए भुक्तम शब्द भी हो सकता था यहाँ पर कि खाए हुए अन्न को भुक्तम अन्नम, पर यहाँ भुक्तम शब्द लिखा ही नहीं है, लिखा है हुतम अन्नम, आहुति दिए गए अन्न को। और इसी से पता चलता है कि हमारी हर क्रिया, हमारा हर काम एक यज्ञ होता है, होना चाहिए। हम अपने काम को यज्ञ की शैली में करें, यूँ ही ना करें कि बिना किसी योजना के कर रहे हैं। जैसे हम यज्ञ करते हैं, सामग्री को बड़े देखभाल करके लाते हैं, नहा धो करके अच्छे से सात्विक वृत्ति में यज्ञ पर बैठते हैं, तब जाकर के आहुतियाँ प्रदान करते हैं मंत्र पूर्वक। ठीक वैसे ही जब भोजन पर बैठें तो अपने भोजन को अच्छे से संभाल करके देखें कि मेरे लिए उपयोगी है कि नहीं। फिर उसके बाद सात्विक वृत्ति बनाएँ, स्नान आदि के द्वारा अपने को ठहराव में लाएँ, सतोगुण की प्रवृत्ति में लाएँ। और जब वो सात्विक प्रवृत्ति बन जाए, जब वो एकाग्रता संपादित हो जाए, तो भोजन करना प्रारंभ करें। कैसे? मंत्र पूर्वक। पहले मंत्र बोलें, फिर भोजन खाना प्रारंभ करें। बन गया यज्ञ। अधिक सामग्री न डालें कि जिससे आग, अग्नि, यज्ञ अग्नि मंद पड़ जाए। ऐसे ही इतना भोजन न खाएँ कि हमारी जठराग्नि मंद पड़ जाए। ये सारे के सारे कार्य अपने आप यज्ञ बन जाते हैं अगर सही विधि से, सही तरीके से किए जाएँ। यानी कि मेरा सोना, मेरा जागना, मेरा उठना, मेरा नहाना, मेरा बात करना, मेरा धन कमाना, सब कुछ मेरे लिए यज्ञ बन सकता है अगर मैंने उसे करते समय यज्ञ के नियमों को लागू कर दिया तो। जो जो मैं यज्ञ के लिए करता हूँ वो वो मैं अपने हर काम के लिए करने लगूं। सामग्री बिल्कुल सही हो, वृत्ति बिल्कुल सात्विक हो, उद्देश्य बहुत अच्छा हो और साथ ही साथ मात्रा और समय का निर्धारण हो, तो अपने आप कार्य यज्ञ बन जाता है। और ये भोजन भी यज्ञ है, इसलिए यज्ञ है क्योंकि ये यज्ञ के तरीके से किया जा रहा है। इसमें भोजन बलात् कुछ भी कुछ भी मिल जाए, बाजार का, घर का, भूख के, बिना भूख के, अच्छा बुरा, बचा हुआ, बिना बचा हुआ, आवश्यकता के, बिना आवश्यकता के, मेरे शरीर के अनुकूल प्रतिकूल, जो मिल जाए अगर पेट में डल रहा है, यज्ञ नहीं है। और जो काम यज्ञ नहीं है वो काम सदैव हमारे प्राणों पर संकट लाएगा।
इसीलिए तो शास्त्र ने कहा कि यज्ञो वै श्रेष्ठतमम कर्म, यज्ञ सबसे सुंदर कर्म है। तो कोई एक काम यज्ञ नहीं है, बल्कि यज्ञ एक तरीका है, एक प्रकार है। तो जब हम कहते हैं यज्ञो वै श्रेष्ठतमम कर्म, कह रहे हैं यज्ञ का तरीका ही सबसे सुंदर काम है। दुनिया का सबसे सुंदर, सबसे अच्छा काम क्या, जिसमें यज्ञ के तरीके, यज्ञ की विधि लागू हो गई है। इसलिए कह रहे हैं एषः ही एतत् हुतम अन्नम समम नयति। समान प्राण को समान प्राण इसलिए कहते हैं क्योंकि ये आहुति दिए गए अन्न को समम नयति, अर्थात बराबर बांट देता है पूरे शरीर में। पहले लेता है, पेट में उसे पचाता है, पचा करके उसका रस बनाता है, रस बना करके रक्त में भेज देता है और रक्त उसे पूरे शरीर में समान रूप से वितरित कर देता है। हमारी हर कोशिका को ऊर्जा मिल जाती है, हमारी हर कोशिका को उससे प्राण मिल जाते हैं, इसलिए ये समान प्राण कहलाता है। तस्मात् एताः सप्तार्चिषो भवन्ति, और इसीलिए तो ये सात जो अग्नियाँ जल रही हैं ये जल पाती हैं। सप्त अर्चिषः, अर्ची कहते हैं ज्वाला को, अर्ची कहती हैं अग्नि की लपट को। आपने अग्नि जलती हुई देखी है कई बार, तो उस अग्नि में जो लपटें उठती हैं, लौ जो होती है, उस लौ को, उस लपट को कहा जाता है अर्ची। कह रहे क्योंकि ये समान प्राण हमारे शरीर के भोजन को पचाकर शरीर में बराबर बांट देता है। जो आहुति यज्ञ की इस जठराग्नि में पड़ी है, इस जठराग्नि में पड़ी हुई अग्नि को पचाकर समान बांटता है, इसलिए समान प्राण है। और इसी के कारण तो सात रश्मियाँ जल पा रही, ज्वालाएँ प्रज्वलित हो पा रही। कौन सी है वो सात ज्वालाएँ जो जल रही हैं? तो कह रहे हैं देखिए ज्ञानेंद्रियों में दो आँख, ये अर्ची हैं, लगातार जल रही हैं, बल्ब की तरह जल रही हैं, सेंसर हैं ये। ये इसीलिए काम कर रहे हैं क्योंकि इनको लगातार समान प्राण ऊर्जा भेज रहा है भोजन में से। तो दो आँखें, दो कान, ये भी एक तरह के सेंसर हैं, ये शब्दों को पकड़ते हैं, ये भी जल रहे हैं लगातार, ये भी काम कर रहे हैं, इनको भी बिजली मिल रही है। क्योंकि किसी कंपनी में जो सेंसर लगे होते हैं वो तब तक काम नहीं करते जब तक उन्हें सप्लाई ना आ रही हो, इलेक्ट्रिसिटी ना आ रही हो जब तक। इसलिए आपने सीसीटीवी कैमरे लगा लिए कमरे में, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई ही नहीं है, काम नहीं करेंगे। आपने टंकी ऊपर लगाई और उसके लिए एक सेंसर लगा दिया कि जब पानी भर जाएगा तो ये मुझे बता दे, ये अर्ची है, एक अर्ची लगा दी, ये लगातार जल रही है, मुझे सारी सूचनाएँ देगी, लेकिन कब तक देगी? जब तक उसमें इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई हो रही है, एनर्जी जा रही है जब तक। ऐसे आपने अपने घर में बहुत सारे सेंसर लगा दिए, सारे के सारे तब काम करेंगे जब उन्हें ऊर्जा मिलेगी।
वो तभी अर्ची अर्थात ज्वालाएँ जल पाएँगी जब उन्हें कहीं से गति मिलेगी, और वो गति, वो ऊर्जा देने का काम करता है समान प्राण, सबको ऊर्जा देता है। कह रहे हैं कि तस्मात् एताः सप्त अर्चिषः, ये सात अर्चियाँ इसीलिए भवंती हैं, अस्तित्व में हैं, क्योंकि समान प्राण इनको सप्लाई दे रहा है। तो दो आँखें, दो कान, चार, दो नाक इंद्रियों में, क्योंकि इंद्रियाँ ही हमारी सेंस करती हैं। तो ये हो गए छह और एक मुख, यानी कि हमारी वाणी, जिसको हम वाणी नहीं जिह्वा कहते हैं। तो दो नाक, दो कान, दो आँखें और एक जिह्वा। जिन चार इंद्रियों का काम प्राण ने संभाला था, जो विभाग प्राण ने स्वयं संभाला था, कौन सा काम संभाला था प्राण ने? प्राण ने कहा था कि ठीक है भाई, अपान प्राण को हम काम देते हैं कि तुम मल को बाहर निकालोगे, लेकिन ये जो चारों इंद्रियाँ यहाँ लगी हुई हैं, प्राण ने कहा इनका काम मैं स्वयं संभालूँगा, इनकी ज़िम्मेदारी मैं स्वयं लूँगा। तो जो सबसे मुख्य विभाग है वो प्राण ने ले लिया, बाकी विभाग औरों को बांट दिए, और इनमें से जो समान प्राण को विभाग दिया गया, उस समान प्राण की ऊर्जा सप्लाई के कारण ही प्राण के चार विभाग चल पाते हैं। यानी यूँ समझ लीजिए, ये समान प्राण जो है वो वित्त मंत्रालय है। अगर ये वित्त देगा, अगर यहाँ से बजट पास होगा तो हमारे विभाग चलेंगे, नहीं तो सारे विभाग ठप्प पड़ जाएँगे। संभाल लो अपना अपना विभाग। इसीलिए इसको समान कहते हैं। और ये समान वितरित करता है, जिसको जितना चाहिए बस उतना ही, पक्षपात नहीं करता। आगे कहते हैं, हृदय ही एषः आत्मा, आत्मा स्वयं हृदय में निवास कर, करती है। अत्र एतत् एक शतम नाड़ीनाम तासाम शतम शतम अपि एकैकस्यां द्वासप्ततिः द्वासप्ततिः प्रतिशाखा नाड़ी सहस्राणि भवन्ति आसु व्यानश्चरति। अब व्यान प्राण के बारे में बता रहे हैं कि व्यान प्राण को क्या काम सौंपा गया। दरअसल व्यान प्राण को जो काम सौंपा गया वो गृह मंत्रालय की तरह है। जैसे गृह मंत्रालय का काम है पूरे देश में व्यवस्था बनाए रखना, पूरे देश में, पूरे देश की सुरक्षा व्यवस्था, इंटेलिजेंस ब्यूरो उसके अंडर में आती है, सीबीआई उसके अंडर में आती है, पुलिस उसके अंडर आती है। गृह विभाग का काम है, गृह मंत्रालय का काम है पूरे देश की सूचनाओं को एकत्रित करना और उसी अनुसार एक्शन लेना वहाँ पर। यही काम व्यान प्राण को मिला हुआ है। तो व्यान प्राण का मंत्रालय कितना बड़ा है तो समझाते हुए कह रहे हैं कि देखो इतना बड़ा है कि हृदय ही एष आत्मा, आत्मा बैठी है हृदय प्रदेश में। अत्र एक शतम नाड़ी नाम, यहाँ पर एक सौ, सौ नाड़ियों की जो है वहाँ से स्रोत बना हुआ है, सौ नाड़ियों का केंद्र बना हुआ है, सौ नाड़ियाँ वहाँ से निकलती है। एक शतम नाड़ी नाम तासाम शतम शतम एक फिर वहाँ से एक एक का सौ सौ और निकलती है एक एक में से। तासाम शतम शतम एक एकस्याम द्वासप्तति ही द्वासप्तति प्रतिशाखा नाड़ी नाम फिर वहाँ से बहत्तर नहीं, हाँ बहत्तर बहत्तर नाड़ियाँ और निकलती हैं फिर वहाँ से, थोड़ी नहीं है, बहत्तर बहत्तर नाड़ियाँ वहाँ से और निकल जाती हैं। और फिर वो प्रतिशाखा होती, प्रतिशाखा नाड़ी सहस्राणी भवंती, हजारों तरह की नाड़ियाँ हो जाती और उन प्रतिशाखाओं में से भी एक एक हजार और निकलती। तो आप देखो गणित देखिएगा, अगर आपको ये पूरा गणित देखना हो तो महात्मा नारायण स्वामी जी की जो उपनिषद रहस्य नाम की पुस्तक है उसमें इसका पूरा गणित लिखा गया है कि कितनी नाड़ियाँ निकलती हैं और किस किस तरह से काम करती हैं। तो वो लिखते हैं कि सबसे पहले तो एक शतम नाड़ी नाम, मतलब एक सौ नाड़ियों की व्यवस्था है। तासाम शतम शतम एक एकस्याम, फिर एक एक से सौ सौ नाड़ी और निकलते हैं। तो आप अगर उसकी गुणा करेंगे तो हो जाएगा दस हजार। फिर उस दस हजार को भी आपको गुणा करनी है बहत्तर से, क्यों? क्योंकि सबकी बहत्तर बहत्तर नाड़ियाँ और निकल रही हैं, बल्कि बहत्तर नहीं है, द्वासप्तति ही द्वासप्तति ही निकलने के बाद में उनसे हजार और निकल रही हैं, तो बहत्तर में से एक एक हजार और निकल रही हैं, तो कुल मिला के ये बहत्तर हजार नाड़ियाँ हो गई हैं, क्योंकि एक में से एक हजार निकल रही हैं, तो बहत्तर में से कितनी निकलेंगी? बहत्तर हजार। तो आप उस दस हजार की बहत्तर हजार से गुणा कर दीजिए, जो संख्या आएगी वो नाड़ियों की संख्या है, नाड़ी और उपनाड़ी मतलब प्रतिशाखा नाड़ी। तो गणित एक बार समझ लीजिए कि आत्मा से कितनी नाड़ियाँ निकलती हैं। हमें लगता है कि हम अपने पूरे शरीर में हर चीज को अनुभव कर सकते हैं, हम अपने शरीर में हर जगह पर नियंत्रण रख सकते हैं। हमारी उंगलियाँ हमारे हिसाब से चल रही हैं, हमारे अंगूठे हमारे हिसाब से चल रहे हैं, हमारे जो होंठ हैं वो हमारे अनुसार, हमारे पैर हमारे अनुसार, हर चीज हमारे अनुसार चल रही है। हम अपने पेट को सिकोड़ लेते हैं, छोड़ देते हैं, कंधों को ऊपर उठा लेते हैं, नीचे कर देते हैं। ये हर अंग पर मेरा इतना नियंत्रण कैसे बना? तो आज का जो मेडिकल साइंस है वो कहता है एक नर्व सिस्टम काम करता है। वो नर्व सिस्टम हमारे पूरे शरीर पर हमारा नियंत्रण बनाता है, और उपनिषद उसे नाड़ी कहती है कि हमारे हृदय से नाड़ियों का जो केंद्र है वो है हृदय। हृदय से सौ नाड़ियाँ निकलती हैं, उन सौ में से और सौ सौ निकलती हैं, सौ की सौ से गुणा की हो गई हज़ार, दस हज़ार। उन दस हज़ार में से बहत्तर बहत्तर और निकलती हैं, उनकी बहत्तर से गुणा कर दीजिए। और फिर उन जो संख्या बनी उनमें से एक एक हज़ार और नाड़ियाँ निकलती हैं, तो कुल मिलाकर जो संख्या बनती है इतनी नाड़ियाँ हमारे शरीर में हैं, जो हमारे शरीर में हर स्थान पर सूचना पहुंचाती हैं, सूचना को लेती हैं। कुछ भी गलत हो रहा हो वो तुरंत आकर के मन के माध्यम से आत्मा को पता चलता है और फिर वहाँ क्या प्रतिक्रिया करनी है वो प्रतिक्रिया आत्मा मन को आदेश दे करके करवाती है। और ये पूरा काम कौन संभालता है प्राणों में? तो कह रहे हैं आसु व्यानश्चरति, इनमें व्यान प्राण रहता है। आसु व्यानः चरति, इनमें व्यान प्राण निवास करता है। इन पूरी प्रक्रियाओं को चलाने वाला व्यान प्राण है। इन नाड़ियों में आदान प्रदान करवाने वाला व्यान प्राण है। व्यान प्राण को यह व्यवस्था दी गई है, तुम इन नाड़ियों में से जितनी भी सूचना लेनी देनी है ये काम तुम संभालोगे, तुम देखोगे इनकी व्यवस्था। तो ये व्यान प्राण भी हो गया। तो कितने प्राणों को हमने देख लिया? अपान, पायु और उपस्थ में, यानी कि हमारे शरीर से मल को बाहर निकालने का काम। प्राण स्वयं, चार इंद्रियाँ जो मुख पर लगी हुई हैं, यहाँ सिर पर लगी हुई, उनको संभालने का काम। समान प्राण, जो भोजन आहुति के रूप में दिया गया है उसे पूरे शरीर में बांट देना, पचा करके, ये समान प्राण। और चौथा प्राण व्यान प्राण, जो हमारे शरीर की करोड़ों नाड़ियों में सूचनाओं का आदान प्रदान करवाता है। अब एक और प्राण बचा है जिसको हम उदान प्राण कहते हैं। उदान प्राण क्या काम करता है? तो कह रहे हैं, अथ एक एकया ऊर्ध्व उदानः पुण्येन पुण्यम लोकम नयति, पापेन पापम उभाभ्याम एवं मनुष्य लोकम। अथ अब एकया, एक नाड़ी के द्वारा, एकया एक नाड़ी के द्वारा, कितनी नाड़ी है यहाँ पर? मैं गणना आपको करके बता दूँगा कि ये नाड़ियाँ की संख्या कितनी है, लेकिन उनमें से एक नाड़ी जो है वो ऊपर की ओर जाती है, मूर्धा की ओर। वो एक नाड़ी जो मूर्धा की ओर जाती अतः एकया, अब उस एक नाड़ी के द्वारा ऊर्ध्व उदान, ऊपर जो उदान प्राण है वो पुण्येन पुण्यम लोकम नयति। अगर हमारे कर्म पुण्य है तो आत्मा और अंतःकरण को मृत्यु के समय निकाल करके पुण्य लोक में ले जाता है, यानी उसका जो निष्कासन है वो यहाँ से होता है, ऊर्ध्व गति होती है आत्मा की। वो कौन करवाता है? वो ये उदान प्राण करवाता है, जो कि सुषुम्ना नाड़ी के माध्यम से आत्मा और अंतःकरण को शरीर से बाहर निकालता है अंत समय में, अगर पुण्य कर्म है तो।
पुण्येन पुण्यलोकम नयति और पापेन पापम उभाभ्याम एवं मनुष्य लोकम। और जिसने पाप किए हैं उसे पाप लोकों में, पाप लोकों में माने बुरे शरीरों में, यानी बुरे शरीरों में जिन शरीरों में सुख नहीं मिल, मिलना है उन शरीरों में ले जाने के लिए अधोगति, नीचे से ले जाने का काम ये नाड़ी करती है। यानी कुल मिलाकर के, नाड़ी नहीं ये प्राण करता है। तो कुल मिलाकर के जो उदान प्राण है उस उदान प्राण का काम है कि आत्मा को अंतिम समय में शरीर से बाहर निकालना। जिसने पुण्य किए हैं उसे सुषुम्ना नाड़ी के माध्यम से ऊर्ध्व गति करवा देना और जिसने पाप कर्म किए हैं उसे अधोगति करवाना और पुण्य आत्मा को पुण्य शरीर तक ले जाना, पाप आत्मा को दुख शरीर में ले जाना, ये काम उदान प्राण का है। तो हर प्राण को अपने अपने काम बांट दिए गए हैं। लेकिन इस पर हम कल और थोड़ी सी विस्तृत चर्चा करेंगे। जो प्रकरण अभी मैं नहीं ले पाया हूं उनको लेकर के, उनको समझ करके फिर हम अगली कक्षा की ओर बढ़ेंगे। अभी के लिए इस प्रकरण को यहीं विराम।